हेलो, वेलकम टो एनलोग टेकी, आज की इस वीडियो में हम ये एनलेसिस करने वाले हैं, कि चंदिरयान टू मिशन के अंदर जो हमारा लेंडिंग होने वाला था, वो लेंडिंग, सेफ लेंडिंग क्यों नहीं हुआ, या हुआ, तो अभी वो विकरम लेंडर है कहां पर, लिए ये अनलेसिस अनलोग टेकी तक के तुरू किया जा रहा है, तो चलिए शुरू करते हैं, जैसा कि हमारा मिशन था, 30 किलो मेटर अबव चांद स्टार्ट हुआ, जब विकरम लेंडर इनिशिट हुआ, तो उसकी हाइड थी 30 किलो मेटर, अब यहां से हमारा जो विकरम लेंडर है, उसको इनिशिएट किया गया, तक कि उसकी स्पीड धीमी की जाए, और स्पीड इतनी धीमी की जाए, ताकि हमारा जो नेक्स स्टेज है, वो है रफ ब्रेकिंग स्टेज स्टार्ट हुआ है, तो 30 किलो मेटर से जो हमारा हाइड था, उसको स्पीड करना कम किया, और height आते आते around 21 से 20 km के बीच हमारा rough breaking phase start होना था तो rough breaking phase successfully start हुआ यहाँ देख सकते हैं आप circle में तो अब यह rough breaking start हुआ उसका main मक्सद था उसके speed को slow करना और around 7 km की height तक ले जाना वहाँ पर navigational control phase start होना था जो सिर्फ 38 second तक चलता तो यहाँ देखिए 6,7 km से लेकिए 37 से 38 second तक चला उसके बाद जो हमारी velocity थी उसको down करके around 400 km तक लाना था यानि कि around इसके आसपास तक आना था तो उसी के deviation में जैसे ही हमारा जब navigation control phase खतम हुआ तो हमारा fine breaking start होना था वो around 400 meter above moon surface था यानि कि चान से 400 meter ऊपर से start होना था लेकिन 400 meter आने के पहले ही around 2 km के आसपास 2 से 2.1 km के आसपास हमारा communication lost हो गया यानि कि signal वहाँ से आना बंद हो गया तो signal आना बंद हो गया इसका मतलब यह था कि या तो हमारा जो speed था वो speed कम नहीं कर पाया या तो फिर उस जगह पे ऐसी कोई condition हो जहां पे signal properly transmit नहीं हो पाया और वो block हो गया जिसकी वज़े से दो possibility बनती है वो possibility है कि वो जो हमारे lander था around 2.1 km के बाद जो signal lost हुआ तो हो सकता है कि वो signal तो lost हो गया लेकिन हो सकता है वो landing safe कर चुका हो तो safe करने का मतलब यह है कि जो speed होगी चंद्रमा पे वो speed है free fall कि वो 1.62 meter per second square है जो हमारे earth से almost 7-8 गुना कम है यानि कि अगर मैं कोई चीज धरती पे गिराता हूं किसी height से तो जिस speed से धरती पे गिरेगा उससे 7-8 गुना धीमी speed से चंद्रमा पे गिरेगा तो अगर यह signal loss होनी के वज़े से अगर यह directly गिरा होगा तो दो possibility है क्योंकि उसकी speed थी तो उस speed की momentum के वज़े से हो सकता है वो ऐसे चंद्रमा पे गिरा हो और वो जस उलेट गया हो यह हो सकता है उल्टा भी हो गया हो यह फिर दूसरी possibility है कि उसी speed में हो सकता था कि वो downwards fall किया हो और downwards fall करने के वज़े से जो lander है वो land तो कर दिया हो लेकिन हमारा communication उससे नहीं हो पा रहा है तो possibility यह दो बनती है इन दोनों possibility के अलावा क्या हम signal को restore कर सकते हैं तो चलिए हमने analysis किया है यहां पर कि possibility of lander and rover क्या क्या हो सकती हो सकता है crash landing हुआ हो जिसकी विज़े से communication devices जो थी वो damage हो गई हो और हम उ दूसरा हो सकता है safely landed हो गया हो बट communication ही सिर्फ lost हुआ हो तो communication lost हुआ है वो restore हो सकता है जब हो सकता है कि उसके अंदर sunlight है जब sun उस area में आएगा तो हो सकता है कि automatic activation जिसके इसके अंदर solar panels लगे हुए है उसकी वज़े से वो activate हो जाए और हमें signal वापस recover कर पाए बट इन सब क चांसेस बहुत ही कम है क्यों क्यूंकि अगर lander land भी हो गया हो तो जो rover है उसके अंदर crash landing हुआ होगा या फिर safe landing हुआ होगा दोनों के case के अंदर ही जो प्रग्यान जो उसके अंदर बंद है यानि कि उसके अंदर रखा हुआ है उसकी condition हो सकता है वो अपनी position से displace हो गया हो अब displace होने के वज़े से क्या होगा कि उसका बाहर आना almost impossible है अगर signal restore कर भी लेते हैं तो भी hopefully restored होगा के नहीं होगा यह हम अभी नहीं बता सकते हैं क्यूंकि जो उसकी condition है वो हम देखी नहीं सकते हैं तो उसकी condition देखने के लिए हमारे पार हमने जो तीन चीज़े भी थी एक lander था एक rover था और एक orbiter था तो lander और rover तो हमारा communication ही नहीं तो वो कहां गया उसके बार में information हमें orbiter दे सकता है तो orbital जो period है चंद्रमा पर वो है 27 days का तो यानि कि अगर कल हमारा यह crash land हुआ है तो 27 days बाद ही जो orbiter था वो एक round लगाएगा और उस round लगाने के बाद हमें इसके तस्वीर भेज सकता है कि यह किस condition में है और कहां पर land हुआ ग्रैस लेंडिंग हुआ है सेफ लेंडिंग हुआ है तो वो दोनों की condition क्या है यह हमें फोटो सिर्फ orbiter ही भेज सकता है क्योंकि orbiter हमारा working condition में है और वो एक साल तक काम करेगा तो यह exact पता लगाने के लिए कि हमारा lander और rover किस condition में है उसके लिए 27 डेज का time लेगा क्यों क्योंकि orbital period 27 days है तो 27 days बाद ही हमें पता चल पाएगा कि exactly उसकी position क्या है तो यह analysis आपको कैसा लगा आप प्लीज कमेंट कीजिए और हमें बताईए और हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू